मोधिक रेली से पहले हुए पटना सीलल दमागों में पटना और रांची से दो-दो संदिक्तों को गिरफतार किया गया है इसके अलावा पटना और मजब पनगर से दो को पुश्टाच के लिए हिरासप में भीलिया गया है पुलिसे अब तक जांच में आठ पर शिपन जागसा गिरफतार दोन संदिक्त आतंकियों के कमरे से अलकाइदा आतंकियों साम बिन लादिम की तस्वीर जिहादी साहिफे की तस्वीर भी बरामद हुई है फुलिस दमागों में इनकी भूमिका की जाज की जा रही है राजी पुलिसे छापे मारी कर दो डेटोनेटर और प्रेशर कुकर बं भी बरामद के हैं प्टासीर ब्लास में इसे बेहत एहम सबूत माना जा रहा है दरसल सुवेरे गांधी मैदान के एलिफेस्टन सिनेमा हौर के पास दिमाका हुआ यही ये भीर ने एक संदेग्द इम्तियास को धर्द पोड़ा था जिससे पूश्टाच के बाद पटांपर इसको राजी में आतंके ठिकाने की जानतारी मिली थी मामने में गिरफतार हुआ पहला शक्त से राजी का रहने वाला है और कल शाम को गिरफतारों होने वाली दोनों शक्त भी राजी की रहने वाले है जाज एजन्सियों के मतबग पटता पे हुए सिरिल तमाकोई साज़े शुराची के धुर्वा में HEC कॉलोनी में रची गई थी जिसका मासम माइंड तहसीन अफ़तार है सबस्ते पर के रहने वाले तहसीन अफ़तार नाम के संदेख जातकवारी तलाश में पटता पुलिस और जाच एजन्से ने कोशिशे शुरू कर दी है काफी अरसे सेथ के तलाश है विहार के डीजीपी अभया अनन्द ने पटता में बयान दिया है कि रैली में हुए बंग दमागों में आईजी का इस्तमाल किया गया है विहार कोले सुजाच में एन आईए और एनलजी की मदद कर रही है बीजेपी अभिहानन ने गाहा है कि मानव बम के इस्तमाल करने की तो पुष्टी नहीं की जा सकती नेगिन ऐसा हो सकता है कि बम प्लांट करते बक्ती धमागा हुआ हो राजीपी पूर के इन्वे मंत्री स्बोत कां सहाय ने पड़ता सीरल ब्लास पर विवादत बयान देते वेगा कि नरिंद्र मोदी को हीरो बनाने के लिए अफ़ बीजेपी ने ही सीरल धमागों की साज़ शर्ची इन्वे बीजेपी के पूर्व अधिया श्रतिम धटकरी ने बियार की सरकार पर अगम भीर आरोप लगाए हैं गटकरी निगाए कि इस बात की पूरी संभाधा है कि निप्रिशन सरकार इंतना मागों में शामिल हो पटना में मोदे की रैली में हुए सीरल ब्लास से च्छे रोग की मौत हो गई है और तेरासी घायल हो गए हैं लेकिन ब्री मंत्री सुषिन कुमार्शंदे ने गटना स्थाल पर पहुशने के बजाए मुंबई में हो रही बॉल्यमेंट पार्टी का वज़ा लेना जादा समझा पटना में इसी घाल ब्लास के बाद ग्री मंत्री सुषिन कुमार्शंदे ने बॉल्यवड अभी नेत्री गंगनार नौत की फिल्म रद्जो का म्यूजिक लॉंच गया है इससे समझा जा सकता है कि शुद्रे धुमार्शंदे को लेकर कितने संधीदा है मुमे में गंगनार नौत की फिल्म क्या म्यूजिक लॉंच हो रहा था और इस समारों में ठुमकी लगाए जाये थे व्रीमन प्रीशंदे भी इसमें महमान थे कारकरम से निगलते हैं वक्त जब उन से नमाहू इस बार में पूछा गया तो उन्होंने इसकी जाच किये जाने की बात कहेंकर अपनी अपचारिक्ता भी पूरी कर ली वियार मुक्षी मंतीर निदीश कुमार ने था में पात्ता में पीजेबी की रहली के इंदजामों में किसी तरह की स्रक्षा चुक से इंकार करते हुए गहा है कि तद्सलेवार विस सूर्ज राज्य में कानून गयवास्ता भी आड़ने की कोशश चैए बियार के मुख्य बंते इंदीश कुमार ने अपनी ब्रेस्पांस रगाए कि ये बिहार में माहौल बिगारने की एक साज़श थी निदेश ने बताया कि 38 घायल भी अस्पताल में फटी है निदेश कुमार ने गाए कि हमारे में चारिक मतभीर हो सकते हैं इस तरह कि आतंकी घटनाओं के बाद सभी पाते हुए एक जुटता का परिश रह देना चाहिए बंदा में बियार वीज़पी के अध्याश ने सुशिल कुमार मोदी निगा है कि पटना सीरल ब्लास के बाद सावित हो गया है कि निदीश सरकार कितनी लाचार है सुशिल मोदी ने घटनाओं को अपराद एकला परवाही बताया बीज़पी की नेता मुली मनोह जोशी ने मांग की है कि नरेंडर मोदी की बढ़ती लोग प्रियता को देखते पे उन्हें देश की सरवत्तम तुरक्ता दी जानी चाहिए बीज़पी की प्रवक्ता निर्मला सीतरम ने पटना सीडल तमागों के लिए जेडियो और वियास अटार की तुष्टी करन की नीथी होज़े में दार थेराया है बावरिस पासेचर दिख्विजे सिंग ने टूइट कर पत्ता में हुए विस्पोडों की कड़ी निंदा की है दिख्विजे नगाया की नितीश को दोशियों का पता रगाना चाहिए नहीं तो इससे बिहार में मोदी के सादम जम जाएंगे रोगजन शक्तिपादी के नेता राम विलास पासवान ने पत्ता में हुए वाम इस पोडों के लिए भिहार के मुख्विजे नितीश कुमार के निंदा करते हुए कहा कि इस घतना ने सुशासन के नितीश के दावे की पूल फुल दी है मोदी के रैली से एंट पहले हुए पत्ता सीरल ब्लास की बात पूरे देश में बीजेपी की नारकरताओं में गुस्ते की नहर हागरा में धमागों खिलाफ बीजेपी ने जवर्दस विरोद प्रदर्शन किया परना विस फोडो के दिन्दा करते वे राश्पती प्रणम मुखरजी ने गाए कि आतंग बात का मुकाबला करने के लिए देश को एक्विट होना चाहिए परना विस फोडो पर गेह दुख व्यत करते वे कॉंगरेस अज्याच सोने गाए कि इस तरह की विदवन्स काडी और कायराना हर कात हमारे लोक्तंतर पर प्रणा करने के लिए की गई है पिश फोटो की निंदा करते पहिस, उन्हें ने गहा कि जाहिए जिसने भी इविसफोट किये हैं, उसे जल से जल अदनीद किया जाहिए, उन्होंने मारे गए, लोगों के परिश्णो के प्रती समवेतना प्रकिश की और घायलों के जल्द स्वास्पों ने की काम ना की बीजेपी के वरिष्ट नेता लावकृष्ट अन्वानी ने ग्रीमंत्री सुचिल कुपार शंद्र और बिहार की मुख्य मंत्री नित्रिश कुपार को फोन कर पठता दमागों परचिंदा जताई BJP के वरिष नेता सुश्मा सुराज ने नरेंद्र मोदी की रैली के दिन पठा में हुए सीरल दमागों की दिन्दा करते हुए गार की बहुत बड़ी खूफिया विफलता है केरल के मुख्यमंत्री उमान चान्दी के सिर पर चोट लग गई सोलर स्कैम्प लेकर ADF के कारेकरताओं ने पठ्थरबाजी की मुख्यमंत्री के सिर पर पठ्थर लगने से खूँ निगलाया मुख्यमंत्री उमान चान्दी के रैल कोलिस अन्यूवल एथलिटिक मीटो कॉंग्रेस की एक पब्लिक प्रोग्राम में हिसा ले रहे थे दुरान वो लेफ्ट वरकरों की गुस्से का शिकार कुए पत्तर लगने के बाद भी मुख्यमंत्री उमान चान्दी का एकरम में बैठे रहे विश्रकाई महीनों से राज्य में हुए सोलर गुटारों में उन्हें लेफ्ट पात्यों को विरोध शिलना पर रहा है अज़ियला स्पेशल कोट पे कैश को गोट मामले में बेहरेंट सुदवाई आज अमरसिंगे खिलाफ आरोग तैकरने पर आसकता है फैसा मिज़िप की दो निताओं पर भी तैव हुँगे आरोग दिलमंत्री मलिका अरजुन खाड़गे ने मुँबाई में नई लोकल ट्रेंज को हरी जिंदी तेकर रवाना किया उमीद है कि इन नई ट्रेनों से मुँबाई करों को भीड भरे संपर से रहात मिले इन नई लोकल ट्रेंज को ज्यादा अरामदायग बनानी कोशिश की गई है ज्यादा पोल्स और हैंडल्स रगवाए गई है साथ ही लेक स्पेस के लिए भी जगह ज्यादा रखी गई है प्रता जंक्शन पर हुए दुमागे पर प्रतिक प्रिया देते वे रिलमंत्री मलिका अर्जन खडगे निगाए कि रिल्वेड ट्रेंग को स्रक्षन बनाने के लिए बैस तक्ती का इस्समार करने की पोशिश कर रहा हूँ जिनेव पोहँचे बागिस्तान की पूर्प दामंत्री बेनजीर भुट्टो की भतीजी फातिमा भुट्टो ने भारत पागिस्तान की भी शांती की वोशिशों का समर्थन जरते वे गाए कि हिल्सा का जवाब हिल्सा नहीं होता पागिस्तान में भी काफी लोग पियर हैं उनकी बैटिंग को देखने के लिए पागिस्तानियों में भी रोमाज देखा जाता है जोत्पुर के चौकर गाओं में बाइबास पर टकर के बाद गैस टैंकर वे भीशन आग लगई जोत्पुर में आग के पास घर और जंगल की जाड़ियां जलकर खाक हो गई मौके पर सेना के जबाद फाइबर केट के दस्ते ने आग पर काबू पाया दिली के दरिया गंज में अचाना के कार में आग लगई कार सवारों को साथाएं से पहले ही बाहर निकाला गया फाय ब्रिकेट्स की दो काड़ियों ने कार में लगी आग को बजाया मेरट के नगर निकम कारियाले में आज देर राग को अचाना कार लग गई तमको इन भाग की तरीब आधा दर्जन काड़ियों ने जैसे तैसे आग पर काबू पाने की पोशिक थी मेरट के नगर निकम के रिकोर्ड रूम में लगी आग से काफी दस्तारवेजों को नुफसान पोहँचा है उनके दश्टों होने के आशिक का जटाई जा रही है पिशासन ने आग की वज़ों को पता लगाने की पोशिशन शुरू कर दी है तरफ पर जाई तनाव के बीच भाटियर पाकिस्तानी सेना के एंबेथरगाज संखश फिराव के लंगन पर होगी जटाव फ्लाग मीटिंग में तनाव भटाने के उपायों पर होगी माधा पच्च्चे विज़े करें महीं दोज़े पाकिस्तान हर दिन तीन से चार बार सीस्वाय का और लंदन कर रहा है भारत पर पाकिस्तान के अधिकारिया आज सीमा विवाद पर बाद चीख करेंगे दाजनिंग में गोर्ख लैंड की मांग को लेका विरोध प्रदर्श नेवा फिर शुरू हो गया है जीजे एमेम के चीफ बिमल गुरांग ने कहा है कि जब ते रंगाना बन सकता है तो गोर्खा लैंड क्यों रही मितिराद मुबाई की जुगेश्परी लाखे में हरेश महफ्रे नाम के एक विवापारी के घर तक्रीबल साफ लाख रुपई की चोड़ी हुई मुबाई के मिलार में एज कंपनी के मालिक चेतन भाडवाज के हात्यागा मामला पुलिस से इमेल पर मिले रिज्यूम से सुलचाए है पुलिस के हात्याग के आरों पे 20 साल के एहमद सिद्गी को गिरफतार किया गया है पुलिस की मताबिक एड कंपनी के मालें चेतन भाडवाज जो के एहमद सिद्की से एक साल से शाररेट संबन थे पंदर अक्टूबर के राफ सिद्की के साथ संबंद बनाने के लिए चेतन ने जबरदस्ती की साथी आश्रील वीडियो से फ्लाक मेल करने इतन की भी दी जिससे गुसाय एहमद ने उस्ताम खत्र किया मई के मराज़ लाके विस्त रुस्तम जी तावर्स में 16 अक्टूबर के दिन एड अजनसी के बिजनस्मैंट चेतन भाडवाज के हाथियां के बाद पूर अपास में निसन सरी खैल गई थी रहसां के सीकर दिले में SSC के एक्जाम सेंटर में नगल करने के आरोफ में सब्तर शातों उग्रमतार किया गया जेगिंग स्कॉर्ड ने इन सभी सब्तर शातों के पास से नगल के लिए हाई टेक तक्नीकी से लैस कई उपकरन की परामत के शातों के पास से ब्लूटूथ दिवाइस मिले दिले में SSC के मालेक आशीश चारोडिया को धोखा धड़ी के आरोफ में गिरफतार के लिया गया है वो अपरेल महीने से ही पराच चल रहा था पत्याला है कोट उसे दो दिन की जमानती है कुबाड़ा के हंग द्वारा से पुलिस ते एक संदिक को गिरफतार के लिया है पुलिस को शक है गिरफतार शफ्स का संबन आतन की संधथन जैशे महंबत से है नारंदा में दुकार के मालिक ते अपने अकाम करने वाले 14 साल के मोहमद आमिर नाम की बच्चे को चोरी के आरोप में जम कर मारा भीता हो फिर उसके गुपताँगों पर तेज़ाब डाला जारकन के बुकारों जिले में दुगदा नाम की जगह पर ग्रामेरों ने जम कर हमनावा किया सरग्दुरकर्टा के बाद दिसाए गाउवारों ने कई गाड़ियों को आख के हमाले किया बोधगया के फिश्व प्रसेदर बोध मंदर में थाइलाइन से आए एक दल ने पूजा पाच किया बोधगया मंदर गुरिया भर में रह रहे बोधवों की आस्था कर सबसे बड़ा केंद्र माना जाता है